ओम साई राम भक्तों, मैं आज आपको साईं के एक गुप्त मंत्र के विषय में बताने जा रही हूँ। यदि आप उसका जाप करेंगे, यदि आप उसका नियमित जाप करते हैं तो आपके ऊपर साईं की बहुत ही कृपा होगी और आपके किस्मत का भाग्य जाग जाएगा। इस मंत्र का नियमित जाप करने से व्यक्ति हर क्षेत्र में विजयी होता है मित्रों। दोस्तों, कलयुग में श्री साईं ही ऐसे भगवान हैं जो भक्तों की सबसे जल्दी सुनते हैं। बाबा जो हैं अपने भक्तों पे हमेशा ही नज़र रखते हैं कि आपका, उनका भक्त परेशान है, किन परिस्थितियों में है। आपके ऊपर किसी भी प्रकार के परेशानी नहीं आएगी, किसी भी प्रकार का संकट नहीं आएगा। यह मंत्र जो है, यदि आप नया बिजनेस करने जा रहे हैं फ्रेंड्स, तो आप ज़रूर कीजिए। आप जो है, यदि आपके बिजनेस में असफलता मिल रही है तो ज़रूर कीजिए। इस मंत्र को जाप से ज़रूर आपकी कितनी भी परेशानी हो ज़रूर ख़त्म हो जाएगी। जो है उनकी पूजा तो हम करते हैं और साथ में यदि हम ये मंत्र का भी जाप करें तो आपके बड़े से बड़े संकट दूर हो जाएंगे। ऐसा ही एक मंत्र हम आपको बताने जा रहे हैं जो आपकी पीड़ा कष्ट पल भर में दूर कर देगा। sai baba के इस मंत्र में इतनी शक्ति है कि आप किसी भी पुरानी बीमारी से पीड़ित हैं, वह ठीक नहीं हो रही है, तो इस मंत्र को अवश्य पढ़ें, आपकी बीमारी ज़रूर दूर हो जाएगी। साथ हो सके तो इस मंत्र को नौ गुरुवार को एक पेज ज़रूर लिखें, इससे आपको संतुष्टि तो मिलेगी ही भक्तों, साथ में आपकी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। जाएगी। यदि आपके जीवन में धन की परेशानी है, आपके घर में जो है लक्ष्मी नहीं टिक रही हैं, तो आप इस मंत्र का जाप करें और देखिए आपके घर में कैसे लक्ष्मी आती हैं, कैसे लक्ष्मी की कृपा बरसती है और आपके घर में लक्ष्मी वास करेंगी। साईं भक्तों, जब हम इस महामंत्र का जाप करते हैं तो हमारे शरीर के चारों तरफ यह महामंत्र एक आवरण बना लेता है, एक ऑरा बना लेता है और हम जो है जिस भी क्षेत्र में कदम रखते हैं हमें सफलता मिलती है। कोई भी निगेटिव एनर्जी हमारे पास में नहीं आती है। यदि आप बिजनेस शुरू कर रहे हैं, यदि आप कैरियर में अपना शुरू कर रहे हैं तो ज़रूर करें, ज़रूर इस महामंत्र का पाठ कीजिए। फिर हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर के बताइए कि देखिए कैसे इसका फ़ायदा होता है और कैसे आपको सफलता मिलती है। इसका हम तरीका आपको बता रहे हैं मित्रों। आप जो है sai baba की फ़ोटो रख लीजिए, पूर्व की दिशा में मुंह कर लीजिए और एक घी का दीपक जला लीजिए और जो है श्री साईं के सामने आप ऐसा महसूस करें कि साईं साक्षात आपके पास हैं। आप अपनी मनोकामना रख सोचिए कि आप क्या मनोकामना के लिए कर रहे हैं। आप अपनी प्रार्थना श्री साईं के चरणों में रखिए और इस महामंत्र का जाप कीजिए। ओम श्री साईं सर्वमंगलकाराय नमः, ओम श्री साई सर्वमंगल काराय नमः। और इस मंत्र का जो जाप है, आप जब भगवान की सुबह काकड़ आरती होती है उस समय करें, अति उत्तम रहता है। भगवान सो करके उठते हैं, भगवान की सुबह की आरती होती है, उस समय भगवान बहुत ही कृपा करते हैं अपने भक्तों पर। यदि आप उतनी सुबह नहीं कर सकते हैं तो सुबह भी ऑफिस जाने के पहले या जो है जब सुबह हम अपना जो पूजा करते हैं उस समय कर लीजिए। पांच बार बस सिर्फ करना है। देखिए बाबा कैसे कृपा बरसाते हैं। हाँ देखिए, मैं आपसे ये बताने जा रही हूँ कि यह हम श्रद्धा और सबरी ज़रूर रखें और दक्षिणा ज़रूर चढ़ाएं। आप जानते ही हैं भक्तों कि बाबा जो है दक्षिणा अपने भक्तों से मांग लेते थे, जो नहीं भी देना चाहते थे वो क्यों मांगते थे, वो उसको देना चाहते थे। उसको कई बताते, खुद बता चुके हैं, आप साईं सच्चरित्र में भी पढ़ चुके हैं कि उससे कई गुना वो लौटाते थे। तो आप कुछ दक्षिणा चढ़ाएं और वह दक्षिणा जो है जा कर के किसी में भी गरीबों में बांट दें या कहीं भी साईं का मंदिर हो वहाँ दान पेटी में डाल दें। भक्तों, मैं आज तीस पैंतीस साल से उस मंदिर में, साईं बाबा में, शिरडी में मैं जा रही हूँ। मैंने बहुत लोगों को बताया, एक मेरी मित्र हैं, उनका जो है बिज़नेस नहीं चल रहा था, मैंने उनको बताया, उनके हस्बैंड थोड़ा कम विश्वास करते थे, पर उन्होंने ऐसा किया और आज उनका कितना कितना बिज़नेस आगे हो गया है, कितना बिज़नेस आगे हो गया है कि वो हमसे भी, मैं क्या बताऊँ, मैं तो कोई बड़ी भक्त मानती हूँ। बाबा आप लोगों की, आपकी वजह, आप लोगों की वजह से मैं बाबा जो मैं, मेरे लिए तो मेरे साईं सब कुछ हैं, सब कुछ हैं। हम बस उनके जब सपने नहीं आते तो मैं व्याकुल हो जाती हूँ। बाबा आप मुझे सपने दिखाओ, और मैं उनसे कुछ भी नहीं मांगती होती, बाबा मुझे सिर्फ आप आते रहो मेरे से, मैं आप, मैं आपको छोड़ करके मेरे सांसों में भी आप हो साईनाथ, कोई भी कुछ भी नहीं है। तो मेरी मित्र बहुत परेशान थे, उन्होंने बताया कि आप ज़रा बताओ, आप बोलते हैं कि साईं की कृपा थोड़ी आप पे, कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप सब लोगों पे साईं की कृपा है। तो मैंने उनको कहा और उनका आज वो कहाँ से कहाँ कितने उनका बिज़नेस कितना आगे गया है। उनके हस्बैंड कम मानते थे पर उन्होंने किया। बस पांच बार मित्रों आपको कर लेना है। ओम श्री साईं सर्वमंगल काराय नमः, ओम श्री साईं सर्वमंगल काराय नमः, पांच बार कर लीजिए मित्रों। हो सके तो वो जो है आप दक्षिणा भगवान को चढ़ा दीजिए। भगवान अपने पास रखते कुछ नहीं है। जब भी वो उनको जो दक्षिणा मिलती थी ना वो दे देते थे, वो अमनी, अमनी की माँ को अन्य लोगों में अपने भक्तों में बांट देते थे। और श्री साईं हमारे ऐसे सदगुरु हैं, ऐसे सदगुरु हैं, यदि उन्होंने आपके ऊपर कृपा कर दी ना तो फिर आप कभी पीछे मुड़कर न देखेंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर के बताएंगे। और जो है इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। आप सब पर साईं की कृपा बनी रहे। ओम साईं राम भक्तों।